ग्वालियर शहर के महत्वपूर्ण पड़ाव रेलवे ओवरब्रिज के दूसरे पुल का गुरुवार को लोकार्पण कर दिया गया। खास बात यह है कि पुल का लोकार्पण चुनाव आचार संहिता के चलते कलेक्टर और एसपी ने किया। हालांकि पुल के लोकार्पण कार्यक्रम को लेकर पिछले दिनों भाजपा और कांग्रेस में श्रेय लेने की होड़ मची थी, लेकिन केंद्र में भाजपा की सरकार के रेल मंत्रालय ने पुल के एक मार्ग को एनओसी नहीं दे सकी, जिसके कारण 5 मार्च को पूर्व केंद्रीय मंत्री और शिवपुरी गुना सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया के हाथों इसका लोकार्पण कार्यक्रम टाल दिया गया। शहर के करीब 39 करोड़ की लागत में से बने इस पुल को प्रदेश सरकार के खजाने से बनाया गया है। रेल की पटरी के ऊपर वाला हिस्सा रेलवे के इंजीनियरिंग विभाग द्वारा बनाया गया है, जबकि पैसा प्रदेश सरकार का। 4 साल पहले गांधी रोड मानसिंह चौराहे से लेकर सिंधिया कन्या विद्यालय को जोड़ने वाले इस महत्वपूर्ण पुल का भूमि पूजन केंद्रीय मंत्री नरेंद्र तोमर ने किया था। हालांकि इस पुल को जनवरी महीने में ही पूरा हो जाना था, लेकिन ब्लॉक और रेलवे की मंजूरी के कारण पुल का निर्माण अभी तक पूरा नहीं हुआ है। पुल के दूसरे हिस्से को शुरू करने में एक महीने का वक्त लग सकता है। महत्वपूर्ण यह है कि 50 साल पुराने पड़ाव पुल को अत्यधिक यातायात दबाव के चलते जमा की स्थिति में गुजरना पड़ता है, लेकिन दूसरे पुल के शुरू हो जाने से अब आम लोगों को बड़ी राहत मिलेगी। फिलहाल इस पुल के एक हिस्से को शुरू किया गया है, जबकि दूसरे हिस्से को शुरू होने में एक महीने का वक्त लग सकता है। जिला प्रशासन, नगर निगम और यातायात पुलिस के साथ मिलकर लोगों ने लिए पुल के ट्रैफिक को सुगम बनाने के लिए कार्य योजना बना रहे हैं, ताकि दोनों शहरों को जोड़ने वाले पुल से यातायात को कम किया जा सके। प्रबुद्ध वर्मा की रिपोर्ट, भारत न्यूज़ टीवी।
और सुचारू रूप से चलाने के लिए ये आज पुल खुल गया है और इस पुल का जो है कोई उद्घाटन नहीं हुआ। बस ये है कि जो 2 महीने तक जब ये कंप्लीट हो गया था काम और कंप्लीट होने के बाद भी बंद पड़ा था, उसको खोल दिया। हम प्रशासन के धन्यवाद देते हैं और अब ग्वालियर की जनता के लिए ये अब सुचारू रूप से कार्य चलेगा।
देखिए, एक जनता को बहुत बहुत बधाई, शुभकामना। एक नई सुविधा ग्वालियर के ट्रैफिक को सुचारू रूप से चले इस दृष्टि से मिली है। चूँकि यहाँ पर आचार संहिता है, इस कारण इसका विधिपूर्वक कोई उद्घाटन अभी पूरा हुआ भी नहीं है वो, पर सुविधा की दृष्टि से उसका यहाँ पर आवागमन प्रारंभ हो गया है। मैं आशा करता हूँ शीघ्र ही वो पूरा होगा। मध्य प्रदेश की सरकार ने और दिल्ली की सरकार ने, नगर निगम ने पिछले 5 वर्षों में विकास कार्य किए हैं, उनका परिणाम अब सुखद परिणाम लोगों को दिखना प्रारंभ हो गए हैं। ये तो एक आरओबी है, ऐसे 4 आरओबी और बनने जा रहे हैं जो आने वाले कुछ ही महीनों में उसका फ़ायदा ग्वालियर के सभी नागरिकों को, विशेषकर आवागमन को मिलेगा। और मैं आशा करता हूँ कि जो बीज हम लोगों ने बोए हैं उसके फल अब खाने का समय आ गया है। जैसे ये तो ये दुनिया का नियम है, बीज कोई बोता है और फल कोई खाता है, पर लोगों को ध्यान में आना चाहिए कि जो श्रेय लूटने की कोशिश कर रहे हैं उनका कोई भी श्रेय नहीं है। 2 महीने में जो सरकार मध्य प्रदेश की सरकार की अगर अपन बात करें तो सिवाय तबादला उद्योग के और कोई काम यहाँ पर हुआ नहीं है। इस सरकार में आने के बाद इतने कम समय में जितने तबादले किए उतने कोई तबादले आज तक नहीं हुए। तबादला पैसा तबादले करने की फीस है, तबादला निरस्त करने की फीस है। कारोबार बहुत फल फूल रहा है, जनता सभी देख रही है और आने वाले लोकसभा चुनाव में इसका माकूल जवाब जनता सबको देने वाली है।
भाई साहब, जो आज ट्रैफिक को खोल दिया गया है अभी पुल जो नए वाला पुल है।
हाँ,
जिसने उद्घाटन किया। नया पुल चालू कर दिया गया, ट्रैफिक खोल दिया गया है।
ये चूँकि ट्रैफिक पर दबाव मतलब रोडों पे ज़्यादा हो रहा था और ये एक साइड का पुल तैयार हो गया था, इसलिए इसको आज आम जनता के लिए खोल दिया गया, चालू कर दिया गया ट्रैफिक।
क्या लगता है ट्रैफिक व्यवस्था सुधर पाएगी अब?
बिल्कुल सुधरेगी, चूँकि नया पुल चालू हुआ है तो ट्रैफिक का नेचुरल है कि लोड कम होगा मतलब उस पुल पर, पुराने पुल पर।
किसके द्वारा उद्घाटन किया गया है?
नहीं, उद्घाटन नहीं हुआ, ये तो सिर्फ ट्रैफिक व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए चालू कर दिया गया ट्रैफिक इसलिए।